Hello friends, welcome to hemanshi's world. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस सी रेसिपी लेके आई हूँ। तो आइए देखते हैं रेसिपी। आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ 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 लाइक का बटन ज़रूर क्लिक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा। कमेंट करके मुझे बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं हमेशा से आपके कमेंट्स का इंतज़ार करती हूँ और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। Let's start it.
तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ फिर से एक बार कॉफ़ी की रेसिपी। इससे पहले भी मैं कॉफ़ी की रेसिपी लेके आई थी आपके लिए और आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई थी वो recipe. So thank you first of all उस रेसिपी को पसंद करने के लिए। तो आज मैं बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्ट पे आपके एक अलग तरह की कॉफ़ी की रेसिपी लेके आई हूँ। इसमें मैंने कॉफ़ी बीट करने के लिए फिर से मशीन का इस्तेमाल नहीं किया है, लेकिन एक बहुत ही डिफरेंट तरीके से मैं कॉफ़ी को बीट करना आपको बताऊंगी, जिससे बिल्कुल ही झागदार रेस्टोरेंट स्टाइल की कॉफ़ी बने। तो आप देख सकते हैं कितना ये फोमी है, कितना झागदार हमारा ये कॉफ़ी का मिक्सचर तैयार हुआ है। और इसके साथ साथ फ्रेंड्स, इसके अंदर मैं आपको दो फ्लेवर की कॉफ़ी बनाना बताऊंगी। एक हॉट कॉफ़ी है जो बिल्कुल ही अनोखे और नए तरह के फ्लेवर के साथ है, और एक है कोल्ड कॉफ़ी जो कि बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट स्टाइल के फ्लेवर के साथ है। तो आइए देखते हैं रेसिपी। आई होप आपको ये रेसिपी भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ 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 इसको शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर से ज़रूर व्हाट्सएप एंड फेसबुक ग्रुप्स में, ताकि वो भी बना के इंजॉय कर सकें। और फ्रेंड्स, रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ ये लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट मिलती रहे और ये बिल्कुल फ्री है। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं रेसिपी। यहाँ देखिए मैंने एक ग्लास ले लिया है और डीप ग्लास लीजिएगा जिसमें अच्छा खासा स्पेस हो। और यहाँ देखिए मैंने यहाँ पे कॉफ़ी ले ली है, एक से डेढ़ चम्मच के करीब कॉफ़ी ली है और इसमें हमारे दो से तीन कप के करीब कॉफ़ी बन जाएगी। यहाँ देखिए मैंने चार, तीन से चार चम्मच चीनी ले ली है। और ये आप देख सकते होंगे नेल पेंट, ये आज मेरे बच्चों ने मेरे पे एक्सपेरिमेंट किया है नेल आर्ट का, तो बहुत अच्छी लग रही है मुझे गोल्ड एंड रेड का कॉम्बिनेशन। तो इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, मैंने वन फोर्थ कप के करीब पानी डाल दिया है इसके अंदर। और पानी डालने के बाद यहाँ देखिए मैंने यहाँ पे लिया है, ये देखिए इस तरह का इक्विपमेंट सबके घर में पड़ा ही होता है। ये अंडे फेंटने के लिए इस्तेमाल होता है। ये देखिए इस तरीके से हम अंडे फेंटते हैं। ये किचन में कहीं साइड में लोगों के पड़ा होता है और ध्यान भी नहीं जाता हमारा। तो आज हम इससे हाँ, अपना जो कॉफ़ी है वो बनाएंगे। इससे पहले जो मैंने कॉफ़ी बनाना बताया था वो बॉटल से बनाया था। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी। तो बॉटल से कैसे कॉफ़ी बनाए झागदार वो बताया था मैंने उसमें, तो आप देखिएगा ज़रूर। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये है जो इससे अच्छा फोम क्रिएट हो जाता है। आप देखिए मैं बिल्कुल भी एडिट नहीं कर रही हूँ वीडियो को, बिल्कुल भी काट नहीं रही हूँ, बस मैंने थोड़ी सी स्पीड इसकी बढ़ा दी है।
और आप देख सकते होंगे आपकी आंखों के सामने बस दो मिनट भी नहीं होंगे और ये बहुत ही जल्दी से झागदार कॉफ़ी हमारी बन जाएगी। आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा ही इसको बीट किया है और ये देखिए फटाफट से एकदम से सारा का सारा जो कॉफ़ी है वो झाग में बदलता जा रहा है और ऊपर तक आ जाएगा झाग, तो बहुत ही जल्दी इससे बन जाता है। काफ़ी काफ़ी लोगों के घर में ये पड़ा रहता है ये इस तरीके से अंडा फेंटने वाला, लेकिन वो यूज़ नहीं करते, वो ध्यान नहीं देते इस चीज़ पे कि ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल चीज़ है। तो आप इस तरीके से कॉफ़ी बनाइए। ये बहुत ही सस्ता मिलता है बाज़ार में, अगर आपके पास नहीं है तो आप जाके ख़रीद लीजिए। पचास से साठ रुपये में ये आपको मिल जाएगा, बहुत ही इजीली मार्केट में अवेलेबल है। तो आप ये लेके आइए, अगर आप अंडा नहीं भी खाते हैं तो भी आप ये लेके आइए, बहुत ही यूज़फुल है। और फ्रेंड्स अगर इसके अलावा आप दूसरा बीटर यूज़ करना चाहते हैं तो इस तरीके से ये देखिए हैंड विस्क आता है, ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। इससे भी बहुत ही अच्छे तरीके से झाग बन के तैयार हो जाता है कॉफ़ी में। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसको बहुत ही थोड़ी सी देर के लिए बीट किया है और ये देखिए ये बहुत ही अच्छे तरीके से ऊपर तक फ्लफ़ी हो गया है और मेरे को कुछ ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो एक बार मैं क्या करूँगी, इसको निकाल के एक बार अच्छे से एक बार मिक्स कर लूँगी। अगर चीनी नीचे बैठ गई है तो वो भी मिक्स हो जाएगी और उसके बाद दोबारा से हम इसको बीट करेंगे। तो इन टोटल मैं इसको पाँच मिनट से ज़्यादा बीट नहीं करने वाली हूँ। आप देख सकते हैं पाँच मिनट के अंदर ही हमारा जो ये कॉफ़ी है ये इतना क्रीमी हो जाएगा, इतना फ्लफ़ी हो जाएगा कि आपको विश्वास ही नहीं होगा कि इतनी जल्दी हम कॉफ़ी बना सकते हैं इससे। तो आप देख सकते हैं ये देखिए कितने अच्छे तरीके से फ्लफ़ी हो गया है, ऊपर तक पूरा झाग फैल गया है, बहुत ही अच्छी तरीके से फ्लफ़ हो गया है ये। तो अभी हम इसको निकाल लेते हैं और अलग कर लेते हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ करीब से, ये देखिए कितने अच्छे तरीके से ये बीट हुई है कॉफ़ी और पाँच मिनट से भी कम टाइम में आप देखिए इतने अच्छे तरीके से बीट हो गई है। तो ये बहुत ही इजी प्रोसेस है, चम्मच से फेंटने से तो ज़्यादा इजी मुझे ये लगा और इसीलिए मैंने आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि और इजी बताइए और कोई नया तरीका बताइए, तो आज मैं आपको बताऊंगी। और ये देखिए ये कितना थोड़ा सा था, बिल्कुल वन फोर्थ कप के भी नीचे था और ये अभी फुल के पूरा ऊपर तक कप के भर गया है। तो आइए अब इसको बना लेते हैं। तो पहले हम hot coffee बनाएंगे। तो फ्रेंड्स hot coffee बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पैन गैस पे चढ़ा दिया है। इसके अंदर मैं डालूंगी एक कप के करीब दूध। अभी मैं एक कप कॉफ़ी बना रही हूँ तो एक कप के करीब मैंने दूध डाला है। गैस को हम कर देंगे ऑन और इसके अंदर उबाल आने का हम इंतज़ार करेंगे। तो देखिए उबाल आने लग गया है। गैस को अब मैं धीमा कर देती हूँ। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ सिनेमन पाउडर, दालचीनी का पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपके पास पाउडर नहीं है तो आप पीस के भी डाल सकते हैं। तो दो चुटकी के करीब मैंने इसके अंदर सिनेमन पाउडर डाला है, दालचीनी का पाउडर डाला है। ये बहुत ही टेस्टी लगता है, स्पाइसी हमारी टेस्टी कॉफ़ी बन जाएगी। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और बहुत ही मसालेदार और टेस्टी ये नए फ्लेवर वाली कॉफ़ी बनेगी। तो इसके अलावा मैं इसके अंदर डाल रही हूँ ड्राई जिंजर पाउडर, मतलब सूखी हुई सौंठ का पाउडर डाल रही हूँ, जो कि अदरक हम सुखा के रखते हैं उसका पाउडर है। ये भी दो चुटकी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ और इसको भी मिक्स कर लेंगे और ये अच्छे से उबल जाना चाहिए आपका। और जैसे ही उबल गया और मिक्स हो गया अच्छे से तो गैस को हम कर देंगे बंद। यहाँ पे हम लेंगे कप और ये इसके अंदर हम कॉफ़ी का दो मिक्सचर है, ये दो चम्मच के करीब भर के इसके अंदर ये हमारा झागदार कॉफ़ी का मिक्सचर है, ये इसके अंदर डाल देंगे। तो इस तरीके से देखिए बहुत ही टेस्टी और yummy कॉफ़ी बनेगी नए फ्लेवर्स के साथ, बहुत ही मसालेदार और स्पाइसी। सिनेमन का और अदरक का जो फ्लेवर है वो बहुत ही टेस्टी लगता है कॉफ़ी के साथ, तो बहुत ही अच्छा है। ट्राई ज़रूर कीजिएगा, ट्राई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत अच्छा लगेगा आपको। और इसको मिक्स करेंगे और ये हमारी बहुत ही टेस्टी नए नए फ्लेवर वाली कॉफ़ी बनके तैयार हो गई है। ये सर्दियों में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है। सिनेमन गर्म होती है, अदरक गर्म होती है, कॉफ़ी गर्म है, तो ये सर्दियों की बेस्ट ड्रिंक है। खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है अभी से इसके अंदर। और इसके ऊपर मैं एक चुटकी सिनेमन पाउडर और ऊपर से डाल दूँगी और इसको सर्व करेंगे गरम गरम। तो आइए इसके बाद हम कोल्ड कॉफ़ी बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स, कोल्ड कॉफ़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक बड़ा ग्लास लिया है, डीप ग्लास लिया है। इसके बाद हम लेंगे वनीला एसेंस। तो कोल्ड कॉफ़ी को हम फ्लेवर देंगे वनीला एसेंस से। तो इसके अंदर पाँच से सात हम बूंदें वनीला एसेंस की डालेंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने डाल दी हैं। और इसके बाद मैं ले रही हूँ कोको पाउडर। तो कोको पाउडर लिया है मैंने यहाँ पे और एक चम्मच, छोटा चम्मच भर के मैं कोको पाउडर इसके अंदर डाल रही हूँ। अगेन अपनी अपने टेस्ट के हिसाब से आप थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं इसको। तो ये भी डाल दिया है। इसके बाद देखिए, ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, vanilla essence and cocoa powder डाला है। इसके बाद मैं एक बड़ा ग्लास ठंडा दूध लूँगी और बिल्कुल चिल्ड दूध होना चाहिए ये, और फुल फैट मिल्क है ये। इसके बाद इसके अंदर थोड़ा सा हम ये दूध डालेंगे और फिर से मैं विस्कर की सहायता से, एग विस्कर था जो, उसकी सहायता से इसको अच्छे से विस्क कर लूँगी, क्योंकि हम मशीन का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं यहाँ पे। तो एक बार देखिए मैंने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है और ये देखिए इस तरीके से मिक्स हो गया है। इसके बाद देखिए हम इसके अंदर कॉफ़ी का मिक्सचर डालेंगे दो चम्मच के करीब और इसके अंदर बाकी का दूध हम डाल देंगे और इसको अच्छे से विस्क करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये एक बार अच्छे से मिक्स हो गया, उसके बाद देखिए, ये देखिए हमारी कॉफ़ी बन गई है। तो ये हमारी कोल्ड कॉफ़ी बन गई है। आइए इसको सर्व कर लेते हैं। तो ग्लास मैंने लिया है लंबा और इसके चारों तरफ देखिए इस तरीके से कॉफ़ी का जो मिक्सचर है वो डाल देंगे। उसके बाद सारी की सारी जो कॉफ़ी है वो डाल देंगे हम इस तरीके से, ऊपर तक पूरा भर लीजिए। और उसके बाद ऊपर से भी थोड़ा सा हम कॉफ़ी का मिक्सचर डालेंगे।
दो से तीन चम्मच और ऊपर से आप थोड़ा सा चॉकलेट पाउडर छिड़क के, कोको पाउडर छिड़क के और इस तरीके से आप कोल्ड कॉफ़ी बना सकते हैं। तो बहुत ही इजी प्रोसेस है, आप ज़रूर बनाइएगा।
फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसके अंदर आइस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर वनीला आइसक्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं कोल्ड कॉफ़ी में। तो यहाँ देखिए हमारी हॉट कॉफ़ी तैयार है अलग से फ्लेवर्स के साथ, नए तरह के फ्लेवर्स के साथ। और इसके साथ साथ यहाँ पे हमारी कोल्ड कॉफ़ी भी तैयार है बहुत ही डिलीशियस फ्लेवर्स के साथ। और यहाँ देखिए, यहाँ मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए इतनी झागदार हमारा ये जो बैटर है ये बन के तैयार हो गया है। इसको आप दो से तीन दिन तक फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं बाद में यूज़ करने के लिए। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो इस रेसिपी को भी बहुत ज़्यादा प्यार दीजिएगा, बहुत ज़्यादा सपोर्ट दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। और एक बार ट्राई तो ज़रूर कीजिएगा, ट्राई करना बनता है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ट्राई करें तो प्लीज़ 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 मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं हमेशा से आपके कमेंट्स का इंतज़ार करती हूँ, तो जल्दी कीजिए कमेंट्स, मैं इंतज़ार कर रही हूँ।
तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर क्लिक कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ व्हाट्सएप एंड फेसबुक ग्रुप्स में ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि वो भी बना के इंजॉय कर सकें। कमेंट करके मुझे बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, मैं हमेशा से आपके कमेंट्स का इंतज़ार करती हूँ। और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं ऐसी ही किसी बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
और फ्रेंड्स ये कुछ दूसरी रेसिपीज़ हैं हमारे चैनल की जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.